हाई फ्रेंट्स मैं सीवू गेम पोडल के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं इस वीडियो में हम जानेंगे ग्रैनी के एक बड़े राज के बारे में जो है टेडी यूँ तो ग्रैनी गेम बहुत फेमस हो गया है और काफी लोगों ने इसे खेला है यह बहुत मिस्ट्री इस गेम है इसमें बहुत सारे मिस्ट्री भी है जिसमें से एक मिस्ट्री है टेडी बेर का जैसा कि आप लोग सब जानते होंगे कि इस घर में टेडी बेर भी है जिसे हम खो सकते हैं और उसे इस पालने में डालना रहता है फिर उस पालने में डालने के बार हमें सेलोनी दिखाई देती है तो चलिए जानते हैं कि किस टाइप का वो राज है यहां पर यह फॉस्ट फ्लोर है जहां जा रहे हैं और यहां जाने के बार देखिए यहां एक सी सिक्रिट जगह है जहां आप जाके टैडी बेर कोंग सकते हैं 25 रोब जिस को घटाने वाद में 29 राज तो स्थे यहां आ इक कैबिन है जिसमें 40 रोब उस नॉब को दवाने के बार हमें एक और सीक्रिट डिटम दोर मिलता है जिसे उपन करने पर हमें टैडी बेर दिखाई देता है ये टैडी बेर घर में एक बड़ा राज है क्योंकि पता नहीं क्यों ग्रैनी इसे लेकर बहुत ही पॉजसिव रहती है जैसे ही आप इसे टैडी बेर को अपने हाथ में होल्ड करेंगे ग्रैनी तुरंत आपके पास आ जाएगी औ आपको ग्रैनी की हार्ट बीट सुनाई देगी और ग्रैनी की आँखे भी लाल हो जाती है और वो आपका पीछा तब तक नहीं छोड़ती है जब तक आपके हाथ में टैडी बेर होता है देखे ग्रैनी की आँखे लाल हो जाती है वो अजीब सी बेचानी महसूस करती है करमल हो गयी है तो यह ऐसा क्यों करती है ग्रैनी को टीडि बेair इतना अजीज इतना पसंद नहींक है कि वह दूसरे के हाथ में इसे जाने देना नहीं चाहती तो आगे हम देखते हैं टैडीबेर का यूज इस घर में अगर हम teddy bear को पकड़ लेते हैं हाथ में और उसे first floor में जो attic है attic में जो पालना है उसके अंदर डाल के देखेंगे कि क्या होता है तो चलिए teddy bear अभी मेरे हाथ में है इसे मैं उपर floor में जा कि attic में उस पालने में डालता हूँ तब आपको ये पता चलेगा कि teddy bear को पालने में डालने के बाद सेलंडरीना बाहर आती है ये dv looper का latest series है जिसने पहले भी बहुत सारे horror games बना है सेलंडरीना उसकी एक part है फर्स्ट उसका जो game था वो सेलंडरीना ही था ग्रैनी लेटिस्ट उसका horror game है तो ये सेलंडरीना आती है जब हम teddy bear को पालने में डालते है सेलंडरीस की बहुत सारे game है जिसमें आपको ग्रैनी भी दिखेगी और अगर आप teddy bear को डालके सेलंडरीना को बुला लेते हैं तब घर से बाहर निकलने पर जो सीन मिलता है उसमें आपको teddy bear सेलंडरीना और ग्रैनी एक साथ दिखाई देती है तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि इन तीनों में क्या connection है teddy bear, सेलंडरीना और ग्रैनी में एक्चुली इस घर में एक massacre हुआ था इसका मतलब है कि किसी आदमी ने इनकी पूरी फैमिली को यहां मार दिया था जिसके कारण ग्रैनी आदमियों को ढूनती है और उन्हें मारती है यह book आपको मिलेगा यह book आपको सेलंडरीना की बाकी series में भी मिलेगा इसे हम एक secret door है यहां पर जो open हो चुका है इसे पर हम यहां पर रखेंगे तब आपको सेलंडरीना की माँ और ग्रैनी की बेटी दिखाई देगी सेलंडरीना की माँ को इस तरके से बांद के मारा गया था ग्रैनी बज गई थी घर में और टेडी बेर के साथ सेलंडरीना को मारा गया था इसलिए जब्भी हम सैलेंडरीना को स्पाले में जिसमें सैलेंडरीना स्वależ आय करती थी, उसमें रखते हैं तो सैलेंडरीना वापस आ जाती है आप इसमें देख सकते हैं वो सैल जिसमें इसकी माँ को रखा गया था वो बहुत ही भायनक सीन था जब पूरे घर में के लोगों को मार दिया गया उस आदमी के द्वारा उस रात तो उसके बाद से ग्रैनी सभी लोग आदमी को ढून कर मारती है और टेडी बेर में सलेनिया की आत्मा बसती है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और प्लीज सब्सक्राइब करना न भूलेगा थेंक यू